हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो मैं यूटूब चानल डॉग लवर तो आज हम बात करने वाले हैं पग डॉग के बारे में पग डॉग ये आज के समय में मौझूद वन अफ दो मोस्ट ओल्डेस्ट डॉग ब्रीड है और इनका ओरेजिन चाइना से है चाइना के रूलिंग फैमिल के साथ रहने के लिए इनको ब्रीड किया गया था इनके कई और नाम होते हैं चाइनीज पग, डच पुल डॉग और मिनी मैस्टिफ 16th सेंचुरी में डच इंस्टिंड की इंडिया कमपनी ने पग डॉग को चाइना से नेदरलेंड ट्रांसपोर्ट किया गया जहां से ये पूरे यूरोप में फैले और पॉपिलर हुए माना जाता है इंग्लिश बुल डॉग और किंग चाग पैनियोल को ब्रीड करने के लिए पग डॉग ने बहुत कॉंट्रिबुशन किये ये डॉग बहुत ही छोटे होते हैं लेकिन इनका मुह बहुत बड़ा होता है इनके फेस पे बहुत सारे रिंकल्स होते हैं और पग की टेल हमेशा कर्ड होती है ये डॉग छोटे तो होते हैं लेकिन काफी स्ट्रॉंग होते हैं मगर ये बिल्कुल भी अग्रेसिव नहीं होते हैं इनकी यही खासिय की वज़े से इने छोटे बच्चों के साथ भी आसानी से रखा जाता है अपने स्माल साइज के कारण पर्क डॉग छोटे अपार्टमेंट में भी आसानी से रह सकते हैं इने हर रोज एक लंबी वाक और बहुत सारी एक्सराइज की जरूरत होती है अगर आप इने फिजिकल एक्सराइज नहीं कराएंगे तो ये डॉग्स बहुत चली अपने बॉड़ी में वेट गेन करा लेते हैं तो आप इने फिट रहने के लिए हर रोज कम से कम आदा गंटा फिजिकल एक्सराइज कराएं पर्क डॉग को आप ज्यादा ठंडे वेदर में ना रखें क्योंकि ये डॉग्स बहुत ही इजीली कोड हो जाता है और इने ज्यादा गरम वेदर में भी रखने से इने ब्रीधिंग प्रॉब्लिम हो सकती है तो इने गर्मी के टाइम अपने रूम में ही रखना चाहिए पर्क को मेंटेन करना बहुत ही इजी होता है और इनके short coat के करन इने groom करना भी बहुत इजी होता है लेकिन आप इनके face के wrinkle को बहुत ही आची तरिके से साफ करें इनके आजीब face constructions के करन इने बहुत तरिके के eye problems भी होते हैं ज्यादा गरम वेदर में रहने के करन इनकी body overheat हो जाती है ज्यादा ओवरीट होने के कारण इनके बॉड़ी का कोई औरियन भी फेलियर हो सकता है पग डॉग को अपने ओरनर के साथ गुमना बहुत पसंद होता है लेकिन ये जब घर पे होते हैं या अकेले होते हैं ये अपना वक्त ज्यादा तर सोने में लगाते हैं अपने फ्रेंडली नेचर के कारण पग डॉग बहुत ही गार डॉग या वाच डॉग नहीं बन सकते अपने फ्रेंडली नेचर के कारण पग डॉग ये फैमिली डॉग होते हैं पग डॉग ये चार कोट कलर्स में दिखाए जाते हैं वो है black font, silver font और apricot colors इनका average weight 8 kg से 10 kg होता है तो friends ये थे कुछ Pug Dog के facts Friends, आज के लिए इतना ही वीडियो अच्छी लगे तो like कर दो और आप मेरे चानल पर नए हो तो subscribe कर दो मत बुलिए Thank you Thank you